नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिकेत सेठ और आप देख रहे हैं Apan Banaras यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी को वाराणसी के godowlia market का नाइट व्यू दिखाने वाला हूं कि रात में यह मार्केट कितना खूबसूरत दिखता है। अभी मैं दशाश्वमेध घाट से आगे godowlia chauraha की तरफ बढ़ रहा हूं। अभी अभी गंगा आरती ख़त्म हुई है, इसीलिए इतनी भीड़ दिख रही है, क्योंकि जो भी लोग दूर दराज से विश्व प्रसिद्ध गंगा आरती को देखने आते हैं वो आरती देखने के बाद वापस जा रहे हैं। वाराणसी में वैश्विक महामारी कोरोना की दूसरी लहर थमने के साथ ही धीरे धीरे पर्यटन का दौर भी वापस लौटने लगा है। सावन महीने से होली तक दूर दूर से पर्यटक वाराणसी घूमने आते हैं और उनका मुख्य आकर्षण होता है दशाश्वमेध घाट के विश्व प्रसिद्ध महाआरती। कोरोना की दूसरी लहर के चलते यह आरती केवल एक ही अर्चक द्वारा हो रही थी। फिर उसके बाद बाढ़ ने आरती स्थल के साथ ही आस्थावानों को भी गंगा आरती से दूर कर दिया था। लगभग पाँच महीने के लंबे इंतजार के बाद अब गंगा सेवा निधि द्वारा दशाश्वमेध घाट पर विश्व प्रसिद्ध दैनिक मां गंगा की महाआरती का भव्य रूप अब आरंभ हो गया है। दोस्तों, अगर आप भी डिजिटली इस गंगा आरती को देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर आपको दशाश्वमेध घाट की संपूर्ण गंगा आरती की वीडियो मिल जाएगी, आप जाकर ज़रूर देखें। इस समय रात के सवा आठ बज रहे हैं। आप देख सकते हैं कि दुकानों पर काफ़ी भीड़ देखने को मिलेगी। चलिए दोस्तों, चलते चलते आपको वाराणसी से जुड़ी कुछ अपडेट्स के बारे में बताते हैं। अपने वाराणसी के लोग अब 5 सितंबर से आलीशान क्रूज में बैठकर वाराणसी से चुनार की यात्रा कर पाएंगे। वाराणसी के रविदास घाट से सुबह 9 बजे यह यात्रा शुरू होगी। इस दौरान पर्यटकों को यह क्रूज शूलटंकेश्वर महादेव मंदिर के दिव्य दर्शन कराते हुए चुनार किले तक ले जाएगा और चुनार पहुंचने पर अनुभवी गाइड चुनार किले का भ्रमण कराने के साथ ही उसके इतिहास के बारे में भी बताएंगे। शाम को पाँच बजे यह वापस रविदास घाट पर लौट आएगा। इस यात्रा का टिकट शुल्क तीन हज़ार रुपये प्रति व्यक्ति निर्धारित किया गया है, जिसमें ब्रेकफास्ट और लंच भी शामिल है। वाराणसी से चुनार तक की यह यात्रा रविवार सुबह नौ बजे से शाम पाँच बजे तक होगी। यह हर रविवार को रहेगी। दोस्तों, सामने आप लोग दो रास्ते देख रहे होंगे। जिस रास्ते से हम आए हैं वह दशाश्वमेध घाट, वहीं यह रास्ता शीतला घाट की तरफ जाता है। इस तरफ आप देखेंगे कि पाथवे बनाया गया है, जिससे पैदल आने जाने वाले लोगों को कोई दिक्कत ना हो। चलिए आगे चलते हैं।
दोस्तों, रात के समय भीड़ ज़्यादा हो जाती है, इसलिए वीडियो बनाने में थोड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। मेरी दाईं तरफ आप देखेंगे कि बृहस्पति भगवान का मंदिर है और इसी के सामने खिचड़ी भगवान का मंदिर है, खिचड़ी बाबा का मंदिर। चलिए आगे चलकर मैं आप सभी को वो दिखाता हूँ। यदि आप दूर दराज से आए हैं तो आपको खाने पीने की चीज़ें भी इधर मिल जाएंगी। दोस्तों, यह है श्री काशी विश्वनाथ मंदिर का सिंह द्वार। यहीं से रास्ता विश्वनाथ गली होते हुए श्री काशी विश्वनाथ मंदिर निकल जाता है। और इसके ऊपर जो मूर्ति लगी है, जो देख रहे हैं आप लोग, वो आदि गुरु शंकराचार्य की मूर्ति है। यदि आप इस द्वार के अंदर विश्वनाथ गली की वीडियो देखना चाहते हैं तो उस उस वीडियो की लिंक भी हमारे चैनल पर मिल जाएगी, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। दिन से ज़्यादा इस समय रात में ही भीड़ हो रही है, क्योंकि दिन में धूप की वजह से अधिकतर लोग खरीदारी करने नहीं निकलते हैं, वही लोग रात में निकलते हैं, जिससे भीड़ और ज़्यादा बढ़ जाती है। ये godowlia का मार्केट है। वाराणसी में जो भी पर्यटक दूर दराज से घूमने आते हैं वो इस मार्केट में ज़रूर आते हैं, क्योंकि यहाँ से भी एक रास्ता काशी विश्वनाथ धाम की ओर जाता है, जो मैंने आपको पीछे दिखाया है। दोस्तों, यदि इस वीडियो में मेरी आपको थोड़ी सी भी मेहनत लगे तो लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें।
मित्रों, godowlia chauraha से लेकर दशाश्वमेध घाट तक जो ये रोड बनाया गया है, इसे गंगा पथ या पिंक कॉरिडोर का नाम दिया गया है। वहीं godowlia chauraha से मैदागिन तक जो रोड बनाया गया है उसे गौरव पथ का नाम दिया गया है। उस रोड पर अभी काम चल ही रहा है। यह मार्केट स्ट्रीट शॉपिंग के लिए बेस्ट माना जाता है। इसके अलावा भी बहुत सी ज़रूरत के सामान की दुकानें भी यहाँ पर मिल जाएंगी, जहाँ से आप ख़रीदारी कर सकते हैं। godowlia chauraha पर मल्टी लेवल पार्किंग जो बनाया गया है उसमें भी एक मार्केट खुलने वाला है, जिसका नाम संजय गांधी मार्केट रखा गया है। इस तरफ मारवाड़ी हिंदू अस्पताल है और उसी के सामने है, आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है संजय गांधी मार्केट। दोस्तों, अब हम godowlia chauraha पर पहुँच चुके हैं और ये वीडियो अब हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में। धन्यवाद। Har Har Mahadev. Jai Hind.